पेट्रोल, आजकल हमारे इंडिया में पेट्रोल का प्राइसेस बहुत ही ज़्यादा बढ़ रहा है, जिससे लोगों की जेबों में आग लगी हुई है। एक मिडिल क्लास आदमी जैसे तैसे करके गाड़ी तो परचेज कर लेता है लोन पे, फिर हर महीने वो ईएमआई पे करता है। अब Petrol price बढ़ने के कारण उसको अब दो ईएमआई पे करना पड़ रहा है, एक गाड़ी का लोन और दूसरा हर महीने मान लीजिए पेट्रोल का पैसा भरा तो भी एक ईएमआई होगी, हर महीने दो ढाई हज़ार तीन हज़ार पेट्रोल के पीछे जा रहा है। तो ये पेट्रोल का प्राइस क्यों इंडिया में बढ़ रहा है, आइए जानते हैं इसके गणित को, कैसे Petrol price की कीमत निकाली जाती है, आज हम उसके बारे में समझने वाले हैं। सबसे पहले पेट्रोल का प्राइस समझने से पहले एक नॉर्मल सी चीज़ समझते हैं कि किसी भी प्रोडक्ट का प्राइस कैसे कैलकुलेट होता है। आप ये वीडियो या तो मोबाइल में देख रहे होंगे या तो लैपटॉप में देख रहे होंगे, तो आप क्या आपने कभी ये सोचा है कि जो मोबाइल आपके हाथ में है या लैपटॉप जो आपके हाथ में है उसका प्राइस कैसे कैलकुलेट होता है? तो एक बेसिक सा फंडा मैं बताने वाला हूँ। जैसे आपने मोबाइल लिया, परचेज किया बीस हज़ार का, उसका प्राइस कैसे निकला? तो सबसे पहले तो मोबाइल कहीं ना कहीं मैन्युफैक्चर हुआ होगा, मैन्युफैक्चरर से होलसेलर के पास जाता है, फिर रिटेलर के पास जाता है और रिटेलर से अल्टीमेटली कंज्यूमर को मिलता है। तो ये सारे लोग जो बीच में है सब अपना प्रॉफिट ऐड करते हैं उसमें। स्टार्ट तो होता है मैन्युफैक्चरर से। तो एक प्रोडक्ट कहीं बनता है, वो मैन्युफैक्चरर के पास बनता है, तो वो बहुत सारे खर्चे करता है उस प्रोडक्ट को बनाने के लिए। जैसे मान लीजिए अगर मैं मोबाइल का एग्जांपल लूँ तो मोबाइल बनाने के लिए मटेरियल लगता है, एक खर्चा हो गया, लेबर लगते हैं, मजदूर लगते हैं मोबाइल बनाने के लिए, फिर कुछ ऐसे एक्सपेंसेस जो डायरेक्ट मोबाइल से रिलेटेड है। तो एक तो पहला नाम मैंने लिखा डायरेक्ट मटेरियल, मीन्स मोबाइल बनाने के लिए कुछ हमको मटेरियल लगेगा, फिर लेबर लगेंगे, मजदूर लोग लगेंगे, फिर कुछ ऐसे खर्चे जो मोबाइल से डायरेक्टली जुड़े होंगे। इसके बाद और क्या खर्चे लगते हैं, फैक्ट्री ओवरहेड मीन्स फैक्ट्री में होने वाले खर्चे, admin office overhead means office में होने वाले खर्चे, फिर सेलिंग ओवरहेड, उस मोबाइल को बेचने के लिए खर्चा, इसे एडवर्टीजमेंट करना है, ये सब भी खर्चा है। तो ये सब खर्चे मिला के हमको मिलता है टोटल कॉस्ट, मीन्स एक मोबाइल कितने में बना, इसी को हम कॉस्ट शीट बोलते हैं। किसी भी प्रोडक्ट का कैलकुलेशन करना कि वो प्रोडक्ट कितने में बना है। तो ये टोटल कॉस्ट हो गया मोबाइल का कि मोबाइल इतने में बना, ये सारे खर्चे मिला दिए। अब जिस कंपनी ने मोबाइल बनाया है वो कंपनी प्रॉफिट जोड़ेगी उस पर अपना। मान लीजिए कंपनी ने पाँच हज़ार में मोबाइल बना दिया, अब कंपनी को तो प्रॉफिट भी कमाना है, तो कंपनी पाँच हज़ार पे अपना प्रॉफिट जोड़ेगी। मान लीजिए कंपनी ने दो हज़ार रुपये प्रॉफिट जोड़ लिया, सात हज़ार हो गया। अब आता है खेल टैक्सेशन का। कंपनी ने प्रॉफिट जोड़ लिया, अब उस पर टैक्स भी तो लगेगा, जीएसटी। मान लीजिए उस पर अब जीएसटी लग गया पाँच सौ रुपया, तो ये कितने का हो गया, साढ़े सात हज़ार का हो गया। अभी साढ़े सात हज़ार का मोबाइल मैन्युफैक्चरर से डायरेक्ट हमको कस्टमर को नहीं मिलता है, ये होलसेलर के पास जाएगा, होलसेलर रिटेलर को देगा, रिटेलर से हमको मिलता है कस्टमर लोग को। अब होलसेलर के पास गया, होलसेलर भी अपना कुछ खर्चा और अपना प्रॉफिट जोड़ देगा, तो मोबाइल का प्राइस बढ़ जाएगा। फिर जब रिटेलर के पास जाता है तो वो भी अपना प्रॉफिट कुछ जोड़ेगा, फिर प्राइस बढ़ जाएगा। तो ऐसे किसी चीज़ की प्राइस कैलकुलेशन होती है। ये रहा बेसिक फंडा। अब हम समझते हैं पेट्रोल की प्राइस कैसे कैलकुलेट की जाती है।
हम इंडिया में रहते हैं तो इंडिया में पेट्रोल क्या होता है, इंपोर्ट करके आता है, मीन्स बाहर देश से आता है। तो जब भी पेट्रोल इंपोर्ट होता है तो वो वन बैरल के हिसाब से इंपोर्ट होता है। एक बैरल 159 लीटर के क्या होता है, इक्वल होता है। यहाँ पे बैरल की स्पेलिंग थोड़ी मिस्टेक हो गई है, डबल आर रहेगा और एक ई रहेगा। स्पेलिंग छोड़िए, कॉन्सेप्ट पे आप ध्यान दीजिए, स्पेलिंग थोड़ा मिस्टेक हो गया। तो एक बैरल में एक सौ उनसठ लीटर तेल होता है और एक बैरल का कुछ प्राइस आज के डेट में शायद डॉलर सिक्सटी सिक्स चल रहा है, ये मुझे कंफर्म नहीं है, आप एक बार गूगल पे चेक कर लेना कि आज एक बैरल का प्राइस कितना चल रहा है। तो वन बैरल में 159 लीटर आता है और वो बैरल हमको डॉलर में मिलता है। मान लीजिएगा सिक्सटी सिक्स डॉलर में लेके चलूँ तो आज के डेट में उस डॉलर का रेट क्या है, शायद कुछ 72 के आसपास है। तो 66 और 72 मल्टीप्लाई हो जाएगा तो हमको एक बैरल का प्राइस मिलेगा। अब एक बैरल में 159 लीटर होते हैं तो 159 लीटर से डिवाइड कर देंगे तो एक लीटर पेट्रोल का कीमत हमको मिलता है जो शायद थर्टी रुपीज़ के आसपास आएगा। तो एक लीटर पेट्रोल हमको इंपोर्ट करने पे तीस रुपये के आसपास मिला। अब जब इंपोर्ट हो रहा है मीन्स बाहर देश से आ रहा है, अब बाहर देश से जब अपने देश में आएगा तो पेट्रोल पे कुछ खर्चे लगेंगे। जैसे पेट्रोल अभी हवा में उड़ के तो नहीं आएगा, ट्रांसपोर्टेशन कॉस्ट लगेगा, उसका भाड़ा लगेगा आने का, फिर रास्ते में उसका हम इंश्योरेंस भी लेते हैं। इसके अलावा अगर कुछ खर्चे हो गए जैसे लोडिंग अनलोडिंग, ये सारे खर्चे करने के बाद अपने देश में आता है। अपने देश में आने के बाद वो जाता है ऑयल मार्केटिंग कंपनीज के पास, क्योंकि जो तेल आ रहा है क्रूड ऑयल होता है, इसको रिफाइन करने की ज़रूरत होती है, इसको साफ करने की ज़रूरत होती है। तो कहाँ चले जाता है, ऑयल मार्केटिंग कंपनी के पास। अब ये तेल ऑयल मार्केटिंग कंपनी के पास गया तो वो लोग क्या करते हैं, इस तेल को साफ करते हैं। तो साफ करने में कुछ खर्चा, फिर वो लोग अपना उसमें प्रॉफिट जोड़ेंगे, फिर उसको भेजेंगे डीलर के पास। अब जब डीलर के पास भेजेंगे तो अपना ट्रांसपोर्ट कॉस्ट भी लगाएंगे, डीलर के पास जाने का खर्चा। अब ये चीज़ डीलर के पास पहुंची, अब डीलर उसमें क्या जोड़ेगा, अपना कमीशन। डीलर भी तो फ्री में काम नहीं कर रहा है, वो अपना कमीशन जोड़ेगा। कमीशन जोड़ने के बाद वो बेचना स्टार्ट करता है। फिर आती है टैक्स की बारी। अब हर स्टेट, जितने भी स्टेट इंडिया में, सब क्या लगाते हैं, VAT, वैल्यू एडेड टैक्स। हर स्टेट ये अपना अलग अलग लगाता है VAT. इसके लिए आपने नोटिस किया होगा कि हर जगह सारे स्टेट्स में पेट्रोल का प्राइस सेम नहीं होता, किसी स्टेट में अलग होता है तो किसी स्टेट में अलग अलग होता है। उसके बाद लगता है Excise Duty, ये हमारा लगाती है सेंट्रल गवर्नमेंट, और ये सबके लिए सेम होता है, मीन्स हर एक स्टेट के लिए सेम होगा। VAT स्टेट वाइज अलग अलग होता है, लेकिन जो Excise Duty है वो क्या होता है, सबके लिए सेम होता है। और इसी VAT के वजह से हर स्टेट का पेट्रोल का प्राइस क्या होता है, चेंज होता रहता है। तो इतने सारे खर्चे लगने के बाद एक आम आदमी तक जब पेट्रोल पहुंचता है तो वो उसकी कीमत ऐसे डिसाइड होती है, जो आजकल शायद नब्बे सौ कहीं कहीं सौ भी क्रॉस कर गया है। तो किसी भी प्रोडक्ट का कैलकुलेशन कैसे हुआ, खर्चा, लोगों की प्रॉफिट और टैक्स, यही तीन चीज़ से किसी भी चीज़ का प्राइस कैलकुलेट किया जाता है। अब हम वजह जानते हैं कि Petrol price का इतना पेट्रोल का प्राइस इतना बढ़ क्यों रहा है? कोई भी प्रो, प्रोडक्ट हो, उसका एक हमने सुना होगा डिमांड एंड सप्लाई। कोई भी प्रोडक्ट का प्राइस डिमांड एंड सप्लाई के ऊपर बढ़ता है। तो हमको ये सब मालूम है कि पेट्रोल दुनिया में बहुत कम है, लेकिन उसका डिमांड बहुत ज़्यादा है। डिमांड ज़्यादा है, सप्लाई कम है, इसके लिए पेट्रोल के प्राइस बढ़ते रहते हैं। सेकेंड चीज़, अपने इंडिया में गवर्नमेंट ने Excise Duty थोड़ा सा बढ़ा रखा है, इसके वजह से भी Petrol Price बढ़ रहा है। और थर्ड चीज़, अभी रिसेंट की जो मोदी गवर्नमेंट है उन्होंने पिछली गवर्नमेंट को इसका जिम्मेदार ठहराया है कि पिछली गवर्नमेंट के वजह से पेट्रोल का प्राइस बढ़ रहा है। वो कैसे जिम्मेदार ठहराया है ये समझते हैं इसके जरिए। एक Oil Bond होता है, जो मोदी गवर्नमेंट ने बोला कि एक Oil Bond है। Oil Bond अब क्या होता है, जैसे मान लीजिए आपके पास पैसे नहीं है, जैसे अपने देश में अगर मान लीजिए हमारे पास पैसे नहीं है फिर भी हमको पेट्रोल चाहिए, तो हम क्या करते हैं, कॉन्ट्रैक्ट साइन करेंगे। जो पेट्रोल देने वाली कंपनी है उनके साथ हम क्या साइन करेंगे, कॉन्ट्रैक्ट साइन करेंगे कि आज आप हमको पेट्रोल दे दो, जब हमारे पास पैसा होगा तो हम आपको पैसा दे देंगे। ये बॉन्ड पे ड्यू डेट होता है कि पाँच साल में आपको पैसा पे करना है या छः साल में, कितने साल में पे करना है। बॉन्ड पे ये ड्यू डेट लिखा जाता है कि आज पेट्रोल तो हम ले ले रहे हैं, लेकिन पाँच छः साल के बाद हम क्या करेंगे, उसका पेमेंट करेंगे। तो अब जो मोदी गवर्नमेंट है उन्होंने कांग्रेस पे ये आरोप लगाया है कि पिछली सरकार में इन्होंने पेट्रोल तो लिया लेकिन उसका प्राइस पे नहीं किया था। ये बॉन्ड के जरिए ले लिया, मीन्स कॉन्ट्रैक्ट साइन करवाए और पेट्रोल तो ले लिए लेकिन उसका प्राइस उन्होंने क्या किया, पे नहीं किया था। तो अब जो मोदी गवर्नमेंट आई है वो मोदी गवर्नमेंट इस Oil Bond का पेमेंट कर रही है, जिसके वजह से भी पेट्रोल का प्राइस इंक्रीज हो रहा है। आई होप पेट्रोल का आपको गणित समझ में आया होगा। So thank you for watching, please like share and subscribe.